एक दिन वो उससे मानसिक संवाद करने लगी, नहीं नहीं, वो पागल नहीं थी, वो तो निश्चल मन की थी, प्रिया की अनुपस्तिती केवल मैनों के लिए थी, रिदय के लिए नहीं, वो मुश्कुराता, वो खिल-खिलाती, वो नाराज हो जाता, वो बाते बनाती, उसे म नहीं जाएगी। फिर एक दिन बड़ी बेचैन होकर उसने अपने प्रिय की स्वृति को विदा कहने का सोचा। वो बोली सुनों तुम और मैं अब स्वृति में भी साथ नहीं रह पाएंगे शायद। तुमने जब जाना चुना था, मैंने तब भी तुम्हें थोड़ा सा रोख कर रखा। अब शायद मांसिक रूप से बिछड़ना हमारे प्रेम की नियती है। सुनो, तुम जो जा रही हो, तो ये साथ का सफर तुम भी थोड़ा साथ रखना। तुम सड़क के उस तरफ हो, मैं सड़क के इस तरफ। सड़क जो बनती हैं कंकर पत्थर से, मैंने लौटते वक्त चुपके से सड़क के दाएं-बाएं भैला दिये थे कुछ प्रेम बीच। प्रकृती भी सहयोगी रहे, देखो खिल आएं नन्हे पौदों पर रंग बिरंग फूल। खुश्बूएं भी खरती रहेंगी, चाहे हम तुम रहें ना रहें। मैं अजीवित होकर भी यहां भ्रमण करती रहोंगी। तुम भी अपने हिस्से की खुश्बू भर लेना, रदैसे। मैं समझूंगी, मैंने निबास पा लिया है वहां। सुनो, अब जब बिशड़ना ही है, तो कठोर क्यों होना। मन में कड़वाहट क्यों रखनी। तुम भी मधुर सुम्रतियों का ही संग करना। वो जो जा रहा था उसने पलट कर नहीं देगा। उसने देखा आँखों के सामने एक लंबा रास्ता जीवन का। उसकी आँखें भी गाई। वो समझ गया आगे किसी सफर में ऐसी दिवानी नहीं मिलेगी। वो एक खाली पन लिये फिरता रहेगा और यही उसका विदाई उपहार होगा जिसे उसने स्वैफ चुना। कुछ तो बोलो कैसी लगी। दोस्तों जो मैंने आपको कविता सुनाई, पंग्तियां सुनाई, यह मनप्रीत मखीजा के लिखी हुई है। उन्होंने फेजबुक पे लिखी थी हैं पंग्तियां, मुझे बहुत पसंद आई। और मैं जानता था कि आपको भी बहुत पसंद आएंगी। बस मैंने सुना दी, एक जिन्दगी है, इश्क करते रही है।